नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। अब आप घर बैठे ही K V S P G T की तैयारी कर सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल से। और हर एक स्टेट के pgt, tgt, mathematics और ख़ासकर उत्तराखंड एलटी और उत्तराखंड लेक्चरर के यहाँ आपको फ्री में सभी वीडियो उपलब्ध हैं। हर एक टॉपिक पर वीडियो हमने बनाया हुआ है, हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के आप चेक कर सकते हैं। तो आज जो हमारा टॉपिक है, हम बात करने वाले हैं Derivative की। रियल एनालिसिस का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। रियल एनालिसिस की एक वीडियो मैं बना चुका हूँ कंटिन्यूटी की, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो देख लीजिए आपको। और आज हम बात करेंगे नए टॉपिक की, नाम है Derivative से। आखिरकार Derivative होता क्या है? जो हिंदी में इसको बोलते हैं अवकलज। अवकलज तो पहले तो इसका मीनिंग समझते हैं हम, इसका मीनिंग होता क्या है। तो कुल मिलाकर के इसका जो मीनिंग होता है वो ऐसा होता है कि ए, किसी एक वेरिएबल के रिस्पेक्ट में दूसरा वेरिएबल चेंज होना ही मेरे पास क्या कहलाता है, अवकलज कहलाता है। है, जैसे हम जब ए, ए, बिल्कुल बेसिक लेवल में जब होते हैं, जब हम इलेवेंथ में थे तो हमको Derivative की डेफिनेशन थी, मतलब एक एग्जाम्पल के रूप में हमारी एनसीईआरटी की किताब में समझा रखा है कि मान लीजिए कोई पिंड है, कोई एक बॉडी है, कोई मान लिया जाए जैसे एग्जांपल, जस्ट एग्जांपल के लिए किसी एक उसकी पोजीशन मेरे को पता है, मान लिया जाए वो है वेस्ट साइड में है, तो कुछ समय बाद उसकी पोजीशन में चेंज होगा। तो इसका मतलब क्या, उसकी पोजीशन में जो चेंज हो रहा है, मैं अप, अपने टाइम के हिसाब से बता रहा हूँ कि उसकी पोजीशन में जो हो रहा है चेंज हो रहा है। तो कुल मिलाकर के जो Derivative है, Derivative का मतलब ऐसा हो गया कि एक वेरिएबल के रिस्पेक्ट में दूसरे वेरिएबल का चेंज होना ही मेरे पास Derivative कहलाता है। क्लियर। जैसे मान लिया जाए, जैसे एग्जांपल है, जैसे मैं एक्स, ये मेरे पास एक्स एक्सिस होता है, ये मेरे पास क्या होता है वाई एक्सिस। अब जैसे अगर मैं एक्स एक्सिस में कुछ चेंज करूंगा, मान लीजिए यहाँ एक्स वन से एक्स टू में जाऊंगा, जैसे यहाँ पर को एक्स वन था, यहाँ पर को एक्स टू में, एक्स वन से एक्स टू में जाऊंगा, तो इसका मतलब जरूर ऑब्वियस सी बात है तो वाई वन में से वाई टू में भी कोई चीज़ चेंज हो रही होगी, या फिर वाई वन में से वाई में चेंज कुछ चीज़ हो रही होगी चेंज, या फिर वाई में चेंज नहीं हो रहा होगा, या फिर वाई में ज़्यादा चेंज हो रहा होगा, या फिर वाई में कम चेंज हो रहा होगा। तो इसका मतलब क्या, जैसे ही मैंने एक्स से एक्स टू में गया, ऐसे ही मेरे पास वाई से वाई वन में जो चेंज, जो ये चेंज जो दर्शाएगा वही मेरे पास क्या कहलाएगा, Derivative कहलाएगा। अगर एक्स में चेंज हो रहा है, वाई में चेंज नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब मेरे पास कांस्टेंट फंक्शन है, कोई चेंज नहीं है, कांस्टेंट चीज में कोई भी चेंज नहीं है। अगर एक्स में भी बढ़ रहा है, वाई में भी बढ़ रहा है, तो इसका मतलब जो चेंज है वो मेरे पास क्या है, पॉजिटिव चेंज है, इंक्रीमेंट, इंक्रीजिंग इंक्रीमेंट हो रहा है। अगर एक्स में चेंज हो रहा है, वाई में चेंज हो रहा है, तो इसका मतलब मेरे पास क्या फंक्शन डिक्रीज हो रहा है, मतलब घट रहा है। तो जैसे एक्स में चेंज भी हो रहा है, एक्स में भी बढ़ रहा है, वाई में भी बढ़ रहा है, तो फंक्शन इंक्रीजिंग है। एक्स में भी बढ़ रहा है परंतु वाई में घट जा रहा है, तो फंक्शन क्या हो जाएगा, डिक्रीजिंग हो जाएगा। ये सब मेरे पास होते हैं Derivative की एप्लीकेशन होती है। Derivative का मतलब होता है सिर्फ चेंज के ऊपर बात करते हैं। जब हम फिर ट्वेल्थ के लेवल में आते हैं, ट्वेल्थ के लेवल में हम बात करते थे कि एक छठा अध्याय हम पढ़ते थे, उसमें सिक्स पॉइंट वन पढ़ते थे, साफ साफ हम सब जो भी चेंज के बारे में थे वही हम पढ़ते थे। फिर सिक्स पॉइंट टू में जाते थे हम इसमें पढ़ते थे इंक्रीजिंग क्या है, इंक्रीजिंग फंक्शन क्या हो रहा है। वही इंक्रीजिंग का मतलब हो गया जब एक्स चेंज, एक्स में इंक्रीज होगा तो वाई में भी इंक्रीज होगा, तो इंक्रीजिंग फंक्शन। अगर एक्स में इंक्रीज होगा वाई में डिक्रीज होगा तो मेरे पास क्या हो जाएगा, डिक्रीजिंग फंक्शन। तो हम फिर पढ़ते थे डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग सिक्स पॉइंट टू में। अब सिक्स पॉइंट थ्री आते हैं, सिक्स पॉइंट थ्री में हम पढ़ते थे एक और हमारे पास Derivative का एप्लीकेशन होती है कि जैसे मान लिया जाए मेरे पास एक कर्व है, यहाँ पर कोई इस कर्व में कोई पॉइंट है, इस पॉइंट का अगर मैं स्लोप निकालनी है, इस पॉइंट पर जो मेरे पास टेंजेंट है उसकी मुझे स्लोप निकालनी है। स्लोप का मतलब क्या होता है, जो एक्स एक्सिस के साथ बनाया गया एंगल ही मेरे पास क्या कहलाता है, स्लोप कहलाता है। तो Derivative का एक और यूज होता है, अगर मैं किसी कर्व के टेंजेंट की स्लोप निकालूं तो सीधे सीधे मुझे अब स्लोप निकालने के लिए कुछ करना नहीं है। अगर curve y equal to f x है, मान लीजिए किस पॉइंट पर x one comma y पर, वाई वन पर मुझे स्लोप निकालनी है, तो मैं क्या करूँगा, कर्व को डिफ्रेंसिएशन कर दूंगा, d y by d x निकाल दूंगा, इस कर्व का Derivative कर दूंगा, क्या एफ डैश एक्स आ जाएगा। तो मुझे इस पॉइंट पर जो स्लोप निकालनी है तो ये जो Derivative आया इस Derivative में वैल्यू रख दूंगा तो मुझे क्या आ जाएगा, मेरे पास क्या आ जाएगा, स्लोप आ जाएगा। तो स्लोप एक बार और हम बात करते हैं स्लोप की। स्लोप क्या होता है, एक्स एक्सिस के साथ बनाया गया जो एंगल होता है, सॉरी मैंने थोड़ा सा मिस्टेक कह दिया, एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बनाया गया है उस एंगल में टेन की वैल्यू ही मेरे पास क्या कहलाता है, स्लोप कहलाता है। एक्स एक्सिस से बने टेन की वैल्यू जो होती है मेरे पास क्या होती है, स्लोप होती है। अगर मान लीजिए कि किसी पॉइंट पर कर्व के किसी पॉइंट पर स्लोप निकालनी है तो मैं क्या करूंगा, कर्व का डिफरेंशिएशन करूंगा और उस डिफरेंशिएशन में कर्व की वैल्यू निकालूंगा। तो मेरे पास जो एप्लीकेशन, जो Derivative की मेरे पास एप्लीकेशन थी, इसका मतलब क्या होता है भैया, चेंज ही, चेंज को निकालना या फिर फंक्शन को मैक्सिमम दिखाना या मिनिमम, फंक्शन को इंक्रीजिंग दिखाना या फिर डिक्रीजिंग दिखाना या फिर क्या मेरे को स्लोप निकालना। फिर ऐसे ही मेरे पास क्या आता था कि सिक्स पॉइंट फोर तो उतनी कोई खास नहीं थी, वो तो एक स्मॉल मेरे को एक वैल्यू निकालनी थी। और फिर उसके बाद आता है six point five, six point five की बात करते हैं। सिक्स पॉइंट फाइव में मैक्सिमम और मिनिमम निकालना, फंक्शन के मैक्सिमम दिखाना और फंक्शन को मिनिमम दिखाना, ये भी मेरे पास Derivative का काम होता था। अब एक बार हम Derivative का काम तो हमने सीख लिया, अब बस एक बार Derivative होता है क्या, अब हम उसमें बात करते हैं। तो मान लिया जाए कोई मेरे पास function y equal to f x है, अगर किसी पॉइंट पर मान लीजिए एट पॉइंट, एट पॉइंट मान लीजिए किसी point x is equal to a पर मुझे इसको Derivative दिखाना है कि ये Derivative है नहीं, नहीं है, तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले लेफ्ट हैंड Derivative निकालता हूँ एंड मैं क्या निकालता हूँ, राइट हैंड Derivative निकालता हूँ। अगर लेफ्ट हैंड Derivative और राइट हैंड Derivative दोनों इक्वल हो जाते हैं तो इसका मतलब फंक्शन Derivative कहलाएगा, इस पॉइंट पर Derivative है। तो जो लेफ़्ट हैंड Derivative होता है वो मेरे पास आता है limit h tending to zero मतलब एच मतलब एच ज़ीरो की ओर को टेंड हो रहा है, और मेरे पास आ जाएगा एफ़ किस पॉइंट पर, a minus h minus f a upon कितना, माइनस एच। और जो मेरे पास राइट हैंड Derivative है वो मेरे पास क्या आ जाएगा, लिमिट एच टेंडिंग टू तो ज़ीरो हो जाएगा, फिर मेरे पास हो जाएगा f a plus h minus f a upon कितना निकाल दूँगा मैं, एच निकाल दूँगा। अगर इन दोनों को अगर मैं इक्वल करता हूँ तो मेरे पास क्या आता है, लेफ्ट हैंड Derivative किसके इक्वल आता है, राइट हैंड Derivative के इक्वल आता है, तो फंक्शन एफ एक्स Derivative होगा at x is equal to a. तो कुल मिलाकर के कोई मेरे पास फंक्शन था y equal to f x और मुझे बताना है कि एट पॉइंट ए में वह Derivative है या नहीं है, तो इसके लिए मैं क्या निकालूंगा, लेफ्ट हैंड Derivative निकालूंगा और राइट हैंड Derivative निकालूंगा। लेफ्ट हैंड Derivative तो मेरे पास होता है limit h tending to zero f a minus h minus f a upon minus h, और राइट हैंड Derivative जो होता है वो होता है limit h tending to zero f a plus h minus f a upon h. अगर ये दोनों इक्वल होंगे तो इसका मतलब क्या कहलाएगा, फंक्शन मेरे पास क्या है, Derivative है। तो अब इसी में बेस्ड मेरे पास एक क्वेश्चन लेता हूँ और इस क्वेश्चन की मैं बात करता हूँ। मेरे को चेक, एक मेरे पास एक क्वेश्चन है, check differentiability at x is equal to 1 and x is equal to 2 of function fx is equal to greatest integer function। तो मुझे बताना है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या Derivative है, जो ये भी fx is equal to greatest integer function of x मेरे पास Derivative है या नहीं है। तो सबसे पहले मैं बात एक चीज़ करता हूँ, जैसे ना Derivative के क्या है कि जैसे एक मान लीजिए कोई कर्व है मेरे पास, ये है कोई एक कर्व है ए से एफ एक्स, ए से लेकर के एफ एक्स कोई वाई इक्वल टू मेरे पास क्या था, एफ एक्स था, कोई एक फंक्शन था, एक डिफाइंड है ए से बी पर, ए ए इंटरवल से लेकर के बी तक का, ए से लेकर के बी तक का मेरे पास क्या है, डिफाइंड है। तो अब देखिए जो कोई भी फंक्शन ना अगर Derivative है, Derivative है तो इसका मतलब क्या हो गया कि इस ए से बी तक के मैं हर एक पॉइंट पर भैया एक टेंजेंट खींच सकता हूँ, हर एक पॉइंट पर टेंजेंट खींच सकता हूँ, खींच सकता हूँ कि नहीं, अभी हर एक पॉइंट पर टेंजेंट खींच सकता हूँ। अगर मेरे पास फंक्शन Derivative है तो इसका मतलब एक और चीज़ होगी कि मैं हर एक पॉइंट पर टेंजेंट खींच सकता हूँ और उस मतलब कुल मिलाकर के हर एक पॉइंट पर टेंजेंट की वैल्यू में टेंजेंट के स्लोप की वैल्यू आराम से निकाल सकता हूँ, क्योंकि फंक्शन एफ एक्स ए से बी पर क्या है, अगर फंक्शन ए से बी पर डिफरेंशिएबल है तो इसका मतलब क्या हो गया कि फंक्शन के हर एक पॉइंट पर मैं टेंजेंट खींच सकता हूं और टेंजेंट के स्लोप की वैल्यू निकाल सकता हूं। तो ऑब्वियस सी की बात है कि अगर मैं पॉइंट के पॉइंट मान लीजिए f x y equal to f x है, ए से बी पर डिफाइंड है, तो अगर मैं टेंजेंट खींच सकता हूं तो ऑब्वियस सी बात है कि भैया फंक्शन कंटिन्यूअस होना चाहिए। अगर फंक्शन कंटिन्यूअस होगा, इफ मेरे पास क्या होगा, if function is continuous, if function is continuous तो इसका मतलब क्या होगा, पक्का अगर फंक्शन कंटिन्यूअस है मान ले तो जब कंटिन्यूस होगा तभी एफ एक्स इज मेरे पास क्या होगा, डिफरेंशिएबल होगा। क्लियर। तो कुल मिलाकर के क्या होगा, अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो इसका मतलब वो हंड्रेड परसेंट कंटिन्यूस हुआ होगा। एक बार और, अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो वो हंड्रेड परसेंट कंटिन्यूस होगा, हुआ होगा। तो अगर अब यह जरूरी नहीं है कि अगर फंक्शन कंटिन्यूस है तो वो डिफरेंशिएबल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, परंतु अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो इसका मतलब फंक्शन कंटिन्यूस हंड्रेड परसेंट हुआ होगा। इस बात को आप एक बार नोट कर दीजिए। और अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो वो हंड्रेड परसेंट कंटिन्यूस हुआ होगा। अगर फंक्शन कंटिन्यूस है तो इसका मतलब वो डिफरेंशिएबल हो भी सकता है, डिफरेंशिएबल नहीं भी हो सकता है। और अब मैं बात करता हूँ आगे की ओर को। अब मेरे पास जैसे क्वेश्चन है, मेरे पास एक क्वेश्चन आया है, ये मेरे को चेक करनी है differentiability at x is equal to one और x is equal to two पर कोई फंक्शन मेरे पास है। सबसे पहले मैं इसके सॉल्यूशन की बात करूंगा। सबसे पहले अगर मैं सॉल्यूशन की बात करूंगा तो f x is equal to greatest integer function है, तो इसको मैं डिफाइन करना सीखता हूँ। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का मतलब क्या होता है, पहले तो ये मान लीजिए एक यहाँ पर कोई जीरो है, एक दो है, ये तीन है, मेरे पास ये क्या है, मेरे पास चार है। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर का मतलब होता है कि मान लीजिए यहाँ पर को मेरे पास जीरो पॉइंट नाइन है, यहाँ पर को मेरे पास जीरो पॉइंट फाइव है, तो ये जीरो पॉइंट फाइव का भी ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो हुआ और जीरो पॉइंट नाइन का भी ग्रेटेस्ट इंटीजर मेरे पास जीरो हुआ। तो कुल मिलाकर के जो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन हो, जो ग्रेटेस्ट इंटीजर वैल्यू होती है या फिर ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता है, वह है मेरे पास क्या है, एक पीछे ही साइड, एक पीछे की वैल्यू को दिखाता है। जैसे मान लीजिए वन पॉइंट नाइन का, वन पॉइंट नाइन का जो ग्रेटेस्ट इंटीजर हुआ वो मेरे पास कितना हो गया, वन हो गया, एक पीछे की वैल्यू। टू पॉइंट नाइन का ग्रेटेस्ट इंटीजर मेरे पास कितना हो गया, टू। टू पॉइंट फाइव का भी ग्रेटेस्ट इंटीजर मेरे पास कितना हो गया, टू, और टू का भी ग्रेटेस्ट इंटीजर मेरे पास कितना हो गया, टू। सबसे पहली बात तो ये है। मान लीजिए जैसे मैंने एफ एक्स, अब मैं एक बार फंक्शन को डिफाइन करता हूँ। यहाँ पर कोई एफ था, यहाँ पर को मेरे पास क्या था भैया, और x belongs to R. Question थोड़ा सा मैंने थोड़ा आधा लिखा है, x belongs to R, x R पर है। मान लीजिए यहाँ पर को भी आर है और यहाँ पर को भी मेरे पास क्या है, आर है। तो यहाँ पर को कुछ पॉइंट होंगे, आर हो गया तो यहाँ जीरो भी होगा, यहाँ वन पॉइंट नाइन भी होगा, यहाँ पर को कितना होगा, टू भी होगा, यहाँ पर को टू पॉइंट फाइव भी होगा और मेरे पास टू पॉइंट नाइन भी होगा। इस टाइप की वैल्यू होंगी और थ्री भी होगा। और यहाँ भी मेरे पास आर है तो इसका मतलब क्या है, यहाँ भी वन पॉइंट नाइन होगा, यहाँ भी टू होगा, यहाँ भी टू पॉइंट फाइव होगा, यहाँ भी टू पॉइंट नाइन होगा, थ्री होगा। तो जीरो का तो ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो हो जाएगा। वन पॉइंट नाइन का मेरे पास कितना होगा, यहाँ वन भी होगा तो वन पॉइंट नाइन का कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। टू का मेरे पास टू ही रहेगा, टू पॉइंट फाइव का भी टू हो जाएगा, टू पॉइंट नाइन का भी टू हो जाएगा। तो इसका मतलब कुल मिलाकर के अब मैं जो फंक्शन है उसको डिफाइन कर रहा हूँ, f x is equal to मेरे पास आ जाएगा n, f x is equal to मेरे पास आ जाएगा एन। कब, जब एक्स, जब ये देखो f x is equal to मेरे पास एन, एन का मतलब क्या हो गया इंटीजर, एन का मतलब मेरे पास क्या हो गया इंटीजर, इंटीजर का मतलब मेरे पास क्या होता है पूर्णांक, पूर्ण संख्या एन।
ग्रेटेस्ट ग्रेटेस्ट इंटीजर फ़ंक्शन मतलब क्या, पूर्ण पूर्ण संख्या मेरे पास क्या, मान लीजिए एन is equal to मेरे पास क्या है, इंटीजर है, तो देखिए अगर f x is equal to एक इंटीजर हो जाएगा कब, मतलब f x is equal to n हो जाएगा कब, जब एक्स इज इक्वल टू ही मेरे पास एन होगा। अगर एक्स इंटीजर है तो इसका मतलब सीधी सीधी वैल्यू मेरे पास इंटीजर की आ जाएगी। अब सुनो फिर, अगर मान लीजिए एक्स एन और एन माइनस वन दो इंटीजर हैं, एक एन है इंटीजर, एक मेरे पास एन माइनस वन है, तो एक्स अगर एन और एन माइनस वन के बीच में होगा तो एफ एक्स मेरे पास कितना हो जाएगा, एन माइनस वन हो जाएगा। क्लियर, क्योंकि देख लो ना, अगर मेरे पास क्या इन दोनों के बीच में है तो इसके पीछे की वैल्यू मेरे पास क्या होता है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता है। तो कुल मिलाकर के जहाँ जहाँ ये एन था वहाँ वहाँ मैं एक्स लिख देता हूँ, तो f x is equal to मेरे पास क्या होगा, या तो एक्स होगा या फिर मेरे पास होगा एक्स माइनस वन होगा। और यहाँ पर से कितना हो जाएगा, जब एक्स छोटा है तो नहीं भी लिखते हैं, चलो एन के एन के ही रूप में लिखते हैं। यहाँ पर तो मेरे पास कितना था एन माइनस वन, नहीं तो हम एन के रूप में नहीं, नहीं लिखते हैं, एक्स के रूप में नहीं लिखते हैं, क्योंकि थोड़ा सा फिर हम भबरी जाएंगे ना, जिसे कहते हैं ना भबरी जाना, भबरी जाएंगे, तो इसलिए भबरीना नहीं है कुछ चीज़ों को, बस चीज़ों को समझना है ना। अगर भबरी जाएंगे तो कैसे चलेगा। तो चलो मेरे पास ये थी। तो अब मैं बात करता हूँ, मैं डिफरेंशिएबिलिटी चेक करने जा रहा हूँ, और डिफरेंशिएबिलिटी जैसे ही चेक करने निकला, मान लीजिए मेरे पास कोई फंक्शन था एक्स इक्वल टू वन पर मेरे को डिफरेंशिएबिलिटी चेक करनी है, तो सबसे पहले मैं निकालूंगा left hand derivative. Left hand derivative कैसे आता है, लेफ्ट हैंड Derivative जो मेरे पास आता है ना भैया, वो आता है लिमिट, अभी अभी मैंने बताया था एच टेंडिंग टू जीरो, फिर मेरे पास कितना होता था एफ, किस पॉइंट पर चेक करना है, at x is equal to one पर चेक करना है, तो मेरे पास कितना आ जाएगा one minus h minus f one upon कितना हो जाएगा माइनस एच। तो यहाँ पर से जो हो जाएगा वो मेरे पास कितना लिमिट एच टेंडिंग टू तो जीरो हो जाएगा। एफ वन माइनस एच का मतलब कितना हो जाएगा, एक्स की जगह में देखो एफ वन माइनस एच, मेरे पास f x is equal to कितना है ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, तो मेरे पास कितना हो जाएगा इसकी जगह वन माइनस एच हो जाएगा, फिर मेरे पास कितना हो जाएगा एफ वन, एफ वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन अपॉन कितना हो जाएगा फिर मेरे पास माइनस एच, तो बराबर हो जाएगा लिमिट एच टेंडिंग टू तो मेरे पास कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। अब देखो one minus h, one minus h का मतलब क्या होगा, देखो h tending to zero, h का मतलब क्या होता है बहुत ही छोटी सी वैल्यू, वन माइनस एच का मतलब हुआ होगा जी एच मेरे पास यहाँ इस टाइप का वैल्यू हुआ होगा, ये देखो जी वन एक में से जीरो दशमलव जीरो जो टेंड कर रहा होगा जीरो की ओर को, तो कुल मिलाकर ये वैल्यू इसमें से घटाओगे तो ये वैल्यू शायद मेरे पास इस टाइप की आ जाएगी, इस टाइप का कुछ आ जाएगा ऐसा। तो ये जो है ना ये जीरो पॉइंट नाइन है, जीरो पॉइंट नाइन का जो ग्रेटेस्ट इंटीजर होगा एक पीछे, तो इसका मतलब कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा, यहाँ कितना हो जाएगा माइनस वन अपॉन कितना हो जाएगा माइनस एच, तो बराबर जो मेरे पास हो जाएगा लिमिट एच टेंडिंग टू तो जीरो हो जाएगा, यहाँ पर तो माइनस वन अपॉन कितना हो जाएगा फिर मेरे पास माइनस एच, एच से एच गया, तो यहाँ पर से जो एच की जगह जीरो रखा तो मेरे पास कितना आ जाएगा ये इन्फिनिटी, या फिर मेरे को इसको बोलते हैं हम not defined. देखिए एक इन्फिनिटी होता है, एक इन्फिनिटी को या तो not defined बोलते हैं या मेरे पास क्या बोलते हैं not defined या इन्फिनिटी बोलते हैं। अब थोड़े दिनों में मैं एक इनडिटर्मिनेंट फॉर्म की वीडियो लाऊंगा, बहुत ही अच्छी सी वीडियो होगी वो, बहुत अच्छे तरह से उसमें कॉन्सेप्ट क्लियर किए होंगे, तो उस वीडियो में हम चीज़ों को और अच्छे तरीके से समझेंगे कि ये इन्फिनिटी क्या होता है, जीरो बाई जीरो क्या होता है, ये सब चीज़ों को हम उसमें समझेंगे। तो अब मैं निकालता हूँ राइट हैंड Derivative. वैसे भी मैं एक बात बताऊँ ना, यहीं पर कोई इन्फिनिटी आ गया ना तो इसका मतलब यहीं पर कोई नॉट डिफाइंड आ गया ना तो इसका मतलब फ़ंक्शन Derivative नहीं होगा। अब राइट हैंड Derivative निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है तो इसका मतलब एक्स वन पर मेरे पास क्या होता है? Derivative नहीं होता है। अब सुनो फिर, अब मैं ग्रेटेस्ट इंटीजर फ़ंक्शन था। ग्रेटेस्ट इंटीजर फ़ंक्शन ना हमेशा मैं जानता हूँ कि कंटिन्यूस तो होता ही नहीं है। सीधे सीधे हमको पता होना चाहिए कंटिन्यूस क्यों नहीं होता। अगर तुम जब ग्राफ बनाते हो ना, सुनो कंटिन्यूस इसलिए नहीं हुआ, अगर तुमने ग्राफ बनाया, देखो तो इसके ग्राफ में तुमको हाथ उठाने की ज़रूरत पड़ जाएगी। एक बार ग्राफ बनाते हैं यहाँ यहाँ पर से वन आएगा, यहाँ पर को टू आएगा, यहाँ पर को कितना होगा थ्री, यहाँ पर को कितना आएगा मेरे पास वन, यहाँ पर को आएगा टू, यहाँ पर को आएगा थ्री। अब देखो इस इन वन से टू के बीच में, वन से टू के बीच में हर एक जगह मेरे पास वैल्यू कितनी होगी, टू होगी। क्लियर हो गया। तो इसका जो ग्राफ होगा ना वो यहाँ पर को टू आया और इसके बीच में हर एक जगह यहाँ पर कोई लोगे तो हर एक जगह मेरे पास जो वैल्यू आएगी वो मेरे पास कितना आएगा, टू आएगा। तो इसका जब मैं ग्राफ दिखाता हूँ ना वो खाली ऐसे दिखा देता हूँ, ये इतना, फिर यहाँ पर से यहाँ पर तक का इतना, ये क्योंकि वन से टू के बीच में लिया तो ये वैल्यू आने वाली मेरे पास, बस वन से टू के बीच में लिया है तो ये वैल्यू आने वाली है, टू से थ्री के बीच में लिया है तो ये वैल्यू आने वाली है। तो इनके जब मैं ग्राफ बना रहा होता हूँ ना इस टाइप से तो मेरे हाथ उठते जाते हैं। तो इसका मतलब फंक्शन कंटिन्यूस नहीं होता है। अगर फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है तो सीधी सीधी बात है कि वो Derivative भी नहीं होगा। अगर कोई फंक्शन Derivative है तो इसका मतलब क्या होगा कि वो फंक्शन कंटिन्यूस भी हुआ होगा। क्लियर। आज का ये मेरा क्वेश्चन था। अब मैं जाता हूँ एक अपने आज के नए क्वेश्चन में और बात करते हैं। मेरे पास जो ये है, ए, मेरे पास ये मेरे पास क्वेश्चन है, मेरे को चेक द कंटिन्यूटी करनी है at x equal to one पर। तो इसके मैं सॉल्यूशन की बात करूंगा। सबसे पहले ये फंक्शन जो है उस मॉडुलस फंक्शन, इस मॉडुलस फंक्शन को डिफाइन करता हूँ। तो मॉड एक्स माइनस वन को मैं कैसे कैसे लिखता हूँ, मेरे को पता होना चाहिए कि मॉड एक्स को मैं कैसे कैसे लिखता हूँ, या तो एक्स लिखता हूँ या माइनस एक्स लिखता हूँ। जब एक्स क्या होगा, बड़ा होगा जीरो से, जब एक्स क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा जीरो से। क्यों? जो एक बार मैं मॉड को डिफाइन करने की कोशिश करता हूँ आपके सामने। देखो मॉड हमेशा तुम कहते हो कि पॉजिटिव होता है, जैसे माइनस हम तुम क्या हम सब कहते हैं, तो मॉड माइनस फाइव की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फाइव। तो इसी हिसाब से मॉड जो माइनस एक्स है उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स। तो अब इसमें इसकी जगह मैं x is equal to five रखना चाहता हूँ, x is equal to minus five रख रहा हूँ, x is equal to minus five रख रहा हूँ, तो यहाँ पर से कितना हो जाएगा, माइनस माइनस फाइव हो जाएगा, और यहाँ पर से कितना हो जाएगा, माइनस फाइव होगा। अभी अभी तो हमने कहा था कि मॉड तो क्या होता है, माइनस हर एक माइनस वैल्यू को क्या कर देता है, प्लस कर देता है, परंतु इसके अकॉर्डिंग जो हमने देखा वहां पर वो क्या होता है कि मॉड फाइव जो था वो क्या बना दे रहा था, माइनस पाँच बना दे रहा था। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, मॉड एक्स को मतलब ये जैसे मॉड एक्स है माइनस मॉड एक्स हो गया, या फिर कोई भी मॉड एक्स जब मॉड वेरिएबल होगा तो उसको मैं सीधे सीधे एक्स नहीं लिखूंगा, सीधे सीधे डिफाइंड नहीं करूंगा। तो मेरे को डिफाइंड करने के लिए तो मेरे को डिफाइंड करने के लिए भैया ज़रूरत पड़ेगी इस टाइप की चीज़। मॉड एक्स इक्वल टू मेरे पास होगा या तो एक्स होगा जब एक्स बड़ा हो जाएगा किसी जीरो से, या फिर क्या हो जाएगा मेरे पास माइनस एक्स होगा जब एक्स हो जाएगा जीरो से छोटा। अब देखो जब एक्स जीरो से बड़ा है, मान लीजिए यहाँ पर वो माइनस पाँच है तो इसकी वैल्यू कितनी होगी माइन। अब देखो जब एक्स से बड़ा है, जैसे मान लीजिए यहाँ पाँच है तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। यहाँ छः है तो ये कितना हो जाएगा, छः। अगर यहाँ माइनस छः है तो मतलब अभी एक्स से छोटा है तो यहाँ पर वो कितना हो जाएगा, माइनस छः की जगह कितना हो जाएगा, प्लस। अगर यहाँ माइनस आठ है तो अभी जो एक्स है वो मेरे पास जीरो से छोटा है तो इसकी भी वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास, प्लस का आठ। तो इस टाइप का मेरे पास था ग्रेटेस्ट मॉडुलस फ़ंक्शन। अब आता है my mod x minus one mod x minus one को मैं डिफाइन करता हूँ तो मैं मॉड एक्स माइनस वन मेरे पास क्या हो जाएगा, या तो मॉड एक्स माइनस वन हो जाएगा या फिर माइनस एक्स माइनस वन हो जाएगा। एक्स माइनस वन कब होगा, जब मैं इस एक्स माइनस वन को जीरो बोलूँगा और यहाँ पर से एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा वन। जब एक्स मतलब प्लस कब होगा, जब एक्स बड़ा होगा वन से, देखो जब एक्स बड़ा है वन से, वन से बड़ा है तो टू रख दो, टू माइनस वन पॉजिटिव आ गया कि नहीं। जब एक्स छोटा होगा एक से, छोटा होगा एक से, तो इसका मतलब मैं क्या रखूंगा, माइनस वन रखूंगा, माइनस वन रखूंगा तो कितना हो जाएगा माइनस टू, माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस। तो इसका मतलब ये जैसे मैंने इस मोड को ऐसे डिफाइंड कर दिया तो फंक्शन हमेशा मेरे पास क्या आया, पॉजिटिव आया। तो अब मैं इसका Derivative निकालता हूँ, किस पर चेक करता हूँ, at x equal to one पर चेक करना है। तो मैंने लिखा at x equal to one पर मेरे को Derivative चेक करना है। तो सबसे पहले मैं निकालूंगा left hand derivative, left hand derivative निकालूंगा तो मेरे पास कितना आएगा, limit h tending to zero आ जाएगा, limit f one minus h minus कितना हो जाएगा, एफ वन ऑफ कितना हो जाएगा फिर मेरे पास, एफ वन ऑफ कितना हो जाएगा एच। तो यहाँ पर से जो हो जाएगा लिमिट एच टेंडिंग टू तो जीरो हो जाएगा, एफ वन माइनस एच, देखो वन में से कुछ गया, वन में से मैं पीछे आया, वन में से जैसे ही मैं पीछे आया, वन में से पीछे आया, वन में से पीछे आया, तो वन में से पीछे आया तो फंक्शन मेरे पास कैसे डिफाइंड हो गया, कि क्या डिफाइंड हो गया। देखो जैसे मैं वन से पीछे आया तो एफ एक्स जो मेरे पास डिफाइंड हो गया वो मेरे पास क्या हो गया, माइनस एक्स माइनस वन। तो मेरे पास जैसे ही मैं वन से पीछे आया तो फंक्शन कैसे डिफाइंड हो गया, मेरे पास ऐसे डिफाइंड हो गया। और अभी मेरे पास क्या है, एफ वन माइनस एच है, तो f one minus h equal to मेरे पास कितना आ जाएगा, वन माइनस एक्स की जगह मेरे पास हो जाएगा वन माइनस एच। तो वैल्यू कितनी आ जाएगी फिर मेरे पास आ जाएगा एच। तो यहाँ पर को तो हो गया h minus f one, f one की वैल्यू मेरे पास क्या हो जाएगी, जी, या इक्वल तुम यहाँ लगाओ या इक्वल यहाँ लगाओ, बात एक ही बनने वाली, मैंने इक्वल यहाँ लगाया तो एफ वन मेरे पास कितना आ जाएगा, मेरे पास आ जाएगा भैया एच कितना जीरो, और यहाँ पर से तो मेरे पास कितना है एच है। तो जो मेरे पास हो जाएगा limit h tending to तो जीरो हो जाएगा, यहाँ से एच आया, यहाँ से भी कितना आया एच, एच से एच कटा तो वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई भैया वन आ गई। अब मैं राइट हैंड Derivative निकालता हूँ, अभी देखो इन्फिनिटी नहीं आ रखा है तो मुझे राइट हैंड Derivative निकालने की बहुत जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर से लिमिट एच टेंडिंग टू तो जीरो आ गया और यहाँ से आ गया वो, सॉरी यहाँ पर को माइनस वन एच होगा, यहाँ पर को भी माइनस एच होगा, तो ये वैल्यू माइनस एच, तो ये वैल्यू मेरे पास कितनी हो जाएगी माइनस का वन हो जाएगी। तो यहाँ पर से आ जाएगा लिमिट वन प्लस एच हो जाएगा, left hand right hand derivative है तो मैं प्लस गया आगे की ओर हो गया, माइनस वन ऑफ कितना हो जाएगा एच हो जाएगा। तो यहाँ पर से जो हो जाएगा limit h tending to zero, तो देखो one plus h, one plus h, one plus h, x में कुछ वन प्लस एच, वन से आगे, वन से आगे, तो मेरे पास जो ये अभी एफ एक्स हो जाएगा, तो अभी मेरे पास जो एफ एक्स हो जाएगा वो कैसे डिफाइंड हो जाएगा, मेरे पास एफ एक्स इक्वल टू मेरे पास कितना हो जाएगा एक्स माइनस वन। तो मेरे को वैल्यू जो निकालनी है, जो मेरे को वैल्यू निकालनी है वो किसकी वैल्यू निकालनी है, यहाँ पर को देखिए ये, तो ये वैल्यू निकालनी f one plus h, f one plus h की वैल्यू कितनी आ जाएगी one plus h minus one, इससे ये गया तो वैल्यू कितनी आई मेरे पास एच आ गई, तो इसकी जगह तो वैल्यू एच आ गई, clear. Minus f one, f one की जगह मेरे पास वैल्यू अभी अभी आया था जीरो, अपॉन कितना हो गया एच, इसको सॉल्व भी किया तो कितना है वन। तो इसका मतलब जो राइट हैंड Derivative है वो लेफ्ट हैंड Derivative के इक्वल नहीं है, क्योंकि माइनस वन कभी भी इक्वल नहीं होता है वन के। तो इसका मतलब फंक्शन वन पर मेरे पास क्या है Derivative नहीं है। तो एक बार मैं इसको एक ग्राफिक ग्राफिकली रूप से भी समझना चाहता हूँ।
तो अगर मैं ग्राफ से इसको समझना चाहता हूँ और मैं क्लियर अब ग्राफ में बातें करूँगा, मान लीजिए मेरे पास एक फ़ंक्शन था एफ़ एक्स था। एफ़ एक्स मेरे पास फ़ंक्शन था, वो था मेरे पास क्या मॉड एक्स माइनस वन से रिलेटेड एक फ़ंक्शन था। अब मैं इसको एक बार जैसे ना ग्राफ से समझने की कोशिश करता हूँ और मुझे दिखाना है कि x is equal to one पर Derivative नहीं होता है करके। तो मेरे पास जो इसका ग्राफ बनेगा, हम उसको समझते हैं। मान लीजिए मेरे पास एफ़ एक्स था, एफ़ एक्स कैसे डिफाइंड था, या तो ये एक्स माइनस वन था या माइनस एक्स माइनस वन था। एक्स माइनस वन था कब, जब एक्स बड़ा था वन से, और ये चीज़ कब थी, जब एक्स मेरे पास क्या था, छोटा था वन से। तो जो एफ़ एक्स हो जाएगा वो मेरे पास कितना हो जाएगा, एक्स माइनस वन हो जाएगा, और यहाँ पर से तो कितना हो जाएगा, वन माइनस एक्स, तो एक्स बड़ा हो जाएगा वन से और एक्स मेरे पास छोटा हो जाएगा वन से। क्लियर। तो मैं चीज़ों को समझने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर से क्या आ जाएगा मेरे पास, देखो चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जब यहाँ पर इक्वल का साइन लगा दिया, देखना अब मैं वैल्यू रखने जा रहा हूँ। मैं मान लीजिए यहाँ पर एक्स वन था, यहाँ टू था, यहाँ थ्री था, यहाँ फोर था, यहाँ फाइव था, यहाँ मेरे पास भी वन था, टू था, ये वाई होता है, फोर था, ये मेरे पास एक्स है, ये मेरे पास क्या है, वाई है। यहाँ यहाँ मेरे पास माइनस वन है, यहाँ मेरे पास माइनस टू है, यहाँ मेरे पास माइनस थ्री है। तो यहाँ पर को जैसे मैंने ज़ीरो रखा तो वैल्यू कितनी आने वाली है, जैसे x is equal to, देखो एक बार मैं x is equal to one इसमें जा रहा हूँ, मैं x is equal to one रखता हूँ तो मेरे पास f x is equal to कितना है, x is equal to one रखता हूँ तो एफ एक्स मेरे पास कितना आता है भैया, जीरो आता है। सबसे पहला पॉइंट तो मिला, x is equal to one रखा, जब मेरे पास एक्स वन था तो वाई जीरो था, तो पॉइंट मेरे को मिला यहाँ पर को, जब एक्स वन था वाई मेरे पास कितना था, जीरो। अब अगला पॉइंट है, जब मैं x is equal to two रखूँ, x is equal to two रखूँ तो y is equal to मेरे पास कितना आ जाएगा, वन। अगर मैंने x is equal to two रखा तो y is equal to मेरे पास कितना है, वन। अगर मैंने x is equal to three रखा तो y is equal to मेरे पास कितना आ जाएगा, टू। अगर मैंने x is equal to zero रखा, अगर x अभी x अब x जब एक से छोटा है जीरो रखा तो x की जगह जीरो रखा तो y is equal to मेरे पास कितना आ जाएगा, वन। तो x जो जीरो, यहाँ पर को मेरे पास क्या होगा, x तो जीरो हो जाएगा, y मेरे पास कितना होगा, वन। तो कुल मिलाकर के अभी मैं x की जगह माइनस टू रखूँ, x की जगह माइनस टू रखूँ, x की जगह माइनस वन रखूँ, तो x की जगह माइनस वन रखूँ तो मतलब x is equal to minus one यहाँ पर को, तो y मेरे पास कितना आ जाएगा, y मेरे पास जो आ जाएगा वो मेरे पास कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। X की जगह माइनस वन तो y मेरे पास कितना आया भैया, टू आया। तो ये जो पॉइंट मिला मेरे को कहाँ मिला, यहाँ पर को मिला। तो कुल मिला के जो मेरे पास जो ग्राफ बन गया वो मेरे पास ग्राफ बना ऐसा। तो अब सुनो फिर, अब देखो यहाँ पर को मेरे पास क्या है ना, ये पॉइंट आया मेरे पास वन। इस पॉइंट वन पर मैं क्या कर सकता हूँ, सबसे पहली बात तो स्लोप, सबसे पहली बात तो यहाँ पर को ना खुद ब खुद स्लोप, मैं खुद ब खुद टेंजेंट खींची हुई है, x is equal to zero मेरे पास टेंजेंट है ना, तो तभी मेरे पास क्या हुआ इस पॉइंट पर टेंजेंट तो खुद ब खुद खींच पड़ी है ना, तो इसका मतलब इसी पॉइंट पर मेरे पास क्या होगा, Derivative नहीं होगा। मतलब कुल मिलाकर के कहूँ तो मैं, अगर हम सीधे समझना चाहें तो Derivative का मतलब क्या होता है कि कर्व में, मतलब पूरा कर्व है, कर्व में अगर पॉइंटों में मैं पूरे कर्व के, मान लीजिए कर्व मेरे पास ऐसे डिफाइंड है ये, इन पॉइंटों पर, हर एक पॉइंट पर मैं अगर टेंजेंट खींच लूँ और टेंजेंट की स्लोप प्राप्त कर लूँ तो मेरे पास क्या आ जाता है, Derivative आ जाता है। परंतु अभी क्या हो रहा है, यहाँ पर को टेंजेंट खुद ब खुद खींची पड़ी है, तो इसका मतलब यहाँ पर को मेरे पास क्या होगा, फंक्शन Derivative नहीं होगा। तो कोई भी चीज़ों हैं, कोई भी चीज़ों को कॉन्सेप्ट को क्लियर करके समझिए, कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ते रहिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को जो भी के वी एस की तैयारी, हर एक स्टेट की तैयारी कर रहा है उस तक का इन वीडियो को पहुंचाएं। और अगर आपको कोई भी हेल्प चाहिए तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है, व्हाट्सएप नंबर है सतानबे छप्पन छब्बीस पैंतालीस इक्कीस, आप मेरे को इसमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, और तब तक का के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।